नेक्स्ट कॉलर है भवानी लाल मीरट से हमारे साथ स्वागत है आपका थैंक्यू बटम थैंक्यू हान जी सवाल कीजी क्या जानना चाहते हैं मेडम मेरा सवाल यह है मेरी पत्री है उनकी उमर साथ साल है ठीक है और उनका आभी मैंने अल्ट्रसाउंड करया तो फैटी लीवर की रिपूट आई है ठीक है और दीक है बहुत ज्यादा फैटी लीवर हो रहे है और फैटी लीवर की वजा यह है कि हम जब भी बहुत किसी बड़ी बीमारी मुपतला होते हैं जिसमें हमें 10-15 दिन एंटी वैटी खानी पड़ती है उसके बाद हमारे लीवर पे असर रह जाता है जिसका हम कभी इलाज नहीं करते हैं अलोपैट में लीवर को कोई ऐसा पार्ट नहीं मानते जो जरूरी होता है जबके यौणानी में इसको बहुत जिम्मेदार दिमाग के बाद सबसे जिम्मेदार पार्ट लीवर हम मानते हैं अलोपैट में कोई डौक्टर भी नहीं होता लीवर का वो पेट के डौक्टर का इसका इलाज करता है इसलिए तफसील बता रहो कि हम समझ सकें कि हम क्या है और फैटी लीवर का इलाज में सबसे पहले एनिमल फैट छोड़ना होगा गोश्ट छोड़ना होगा तलीवी चीजे और देखें मसका जो आप खाते हैं मकहन इसमें भी एनिमल फैट है दूद में भी है देशी घी में भ करें और एक सिर्का आता है जैतून का सिर्का सुबा शाम दो से तीन चम्मच छोटे चाय के चम्मच एक गिलास पानी में मिला के पिया करें और अपकी पत्नी को पैदल चलने को कहें दूप में वो एक घंटा जरूर रहे रोजाना तो उनका ठीक होना मुमकिन है नेक्स्ट लता बदरपूर से हमारे साथ पागत है लता जी आपका अजि मारम ये बात कराई आपका सुन जैंड़ा जी आदा वर्च करते हैं जी नमस्कार जी आदा जी आदा जी मेरे को ना तीन साल से शूगर है और मेरे पैरों में बहुत दर्द रहता है क्या उम्र है रता जी आपकी मेरे प्रकाश करा अजिए शूगर का तो इलाज आप करते हैं लेकिन अगर रोजाना तीन चम्मच जैतून का सिर्का पी लिया करें एक गिलास पानी मिलाके छोटा चाय का चम्मच तो शूगर आपकी वो रहेगी जितना चाहिए और अगर बहुत जाज ज़रूत है तो दो टाइम भी पी सकते हैं छोटे चाय का चम्मच जैतून का सिर्का लेकिन उससे आपको वो दवा भी लेते हैं जो डॉक्टर ने दिये लेकिन यह आपको सुरक्षित भी रखेगी यानि आपको नुक्सानात नहीं होने देतें किड काला गौन भी कहते हैं इसे मुश्किल से मिलता है नकली भी मिलता है और कड़वा भी होता है तो सुबा शाम आधा दक गिराम यानि एक गोली चने की पराबर बना ले रो मैटेरिल ही लेना तो आपको फाइदा मुमकिन है चलिए तो आपको फाइदा जरूर हो जाएगा ल एक-एक बात आप लोगको नोट डाउन करनी हैं परहेज कौन-कौन से आपको बताया जाते हैं वो भी आपको धिहान में रखने हैं और इसी के साथ कौन सा ग्राम आपको कितना उपचार करना है कि इतना राव मैटीरियल आपको बनाना है ये भी आप लोग दूड़ नोट लेकिन युनानी से जुड़के घरे लो नुसके अपनाके अब वो लोग फिट हैं और बहतर जिंदगी अपनी गुजार रही हैं ऐसे ही आप लोग भी फिट हो सकते हैं आपको कोई रोग छू तक नहीं पाएगा अगर आप लोग नुसके अपनाते हैं जो हकीम सहाब आप गजयाबाद से बात करी हैं या मैं रामुर्ष्टी गोयल बोर रहे हूं ऌग इसे भी बहत मोटा है ठीक है टीक है टीक है खाता बहता है सार्ण कि इसका मन करता है मैं खाता रूँ तो 25 साल पैसर स्लमाझ मतलब उसका बताई है थीक है तो उसका कोई șलाज बता लीजिए ठीकर इसको दवा देना तो गलत है कि वो ग्रोध कर रहा है अच्छी ग्रोध कर रहा है अगर उसके लंबाई भी अच्छी है हाईड भी अच्छी है तो ग्रोध तो करने दीजिए लेकिन जो आप खाना बनाती है उसमें बहुत सारा लेसन इतना सारा और इतनी अधरक और जीरा भी जादा डाली है ताकि वो जो खाए तो वो चर्वी उसके जिसम को नहीं लगे बलके निकल जाए ये एक अच्छा तरीका है और उसको स्पोर्ट में भागने दोड़ने वाले गेम में उसको शामिल कीजे किरिकिट है, फुटबॉल है, वाली वाल है, कुछ भी वो गेम जो पसंद करता है लेकिन आउटडॉर गेम उसको जरूर खिलाएए पी सके तो पाँच बार गरम पानी पुलाईए और बहुत दवा उसको देना ठीक नहीं है, ये अगर आप अमल कराती है तो उसका वजन काबू में होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है, आरबी सिंग, बरेली से हमारे साथ, स्वागत है आपका हाँ जी, प्रश्न कीजी अपना हाँ मड़म, और इसके कूले में इसमें दर्द रहता है, ये नाचा आपका वाँदी उप्चार है जी ठीक, हो दिए, बढ़ती उमर में शायद ही कोई शक्त ऐसा हो, जिसके दर्द नहीं होता और उसकी दवाएं हम वही लेते, अगर मेरे भी दर्द हो, कोई आज कमर में, मेरे पास कोई दवा नहीं है कि मैं आज ही फाइदा कर लूँ, तो मैं इंगलिश ले लेता हूँ, लकिन अगर मुझे महीनों और सालों कोई तकलीफ होती है, तो मैं फिर यूनानी लूँगा यूनानी में गौन, सिया, बार बार में बताता हूँ, एक ऐसी रो मैटेरियल है, जिससे बहुत फाइदा मुमकिन है सो दो सो गिराम खरीदें, आदा आदा गिराम सुबाशाम पानी से, दोगि यूनानी जल्दी भी फाइदा करती है, किसी को और देर में भी करती है जिसको फाइदा हो जाए जल्दी, वो भी तीन-चार महीने लगातार दवखाए, ताके मर्ज से निजात मिल सके नेक्स्ट कॉलर है, हरभजन सिंग हमारे साथ, स्वागत है आपका नमस्कार जी जी आदा बर्ज जनाब, फर्माईए क्या सेवा की जाए पहले तो अच्छा बला, मैं चाटर किलोमेटर चलने साथा था पहली पर चार महीने से ऐसा हो गया कि मालब घर से थोड़ा सा बाहर भी जाता हूं तो सांस करने लग जाता है एज बता दीजे एज पक्रीवन सेवन्टी की करीव है आरे बहुत मुबारक, आप अच्छी अमर में जी रहे हैं और इस वक्त में हमारे दिल पर कमजोरी आती है और उसके लिए आप देखिए जो भी घर में आपके खाना बनाते हैं उनसे कहिए लेसन इतना सारा इस्तमाल करें इतना सा नहीं हमारी महिलाएं अक्सर कंजूसी करती है लेसन अधरक को इस्तमाल करने में इतना लेसन इतनी अधरक इस्तमाल करें इससे कालिस्टॉल कम होगा दिल मजबूत होता है और दुखिए एक सिर्का अगर आपको मिल जाए तो जैतून का सिर्का लीजे और रोजाना तीन चम्मज सुबा नाश्ते के बाद तीन चम्मज रात बुखाने के बाद पानी में मिला के लिए छोटे चाय के चम्मज तो आप शेहत्मा जिंदगी कुजार सकते हैं अगली कॉलर है दिल्ली से गीता हमारे साथ स्वागत है गीता जी आपका नमस्क्राइड़्ट साथ जी आदावर्जे नमस्क्राइड़्ट साथ मेरे को अपने बेटे के लिए पूछना है उसकी एज है 48 तो वो ना उसको पाइड़्ट की भी प्रॉब्लम थी पाइड़्ट भी है लेकिन उसको अस्तमे की अब ज्यादा प्रॉब्लम है जी नमस्क्राइड़्ट साथ मेरे बेटे को अस्तमा है उसकी 40 साल उमर है ठीके ठीके जी प्रॉब्लम थाइड़्ट जिसके कमजोर होते हैं बार बार अस्तमा होने से बार बार नजला खांसी होने से होता है और इस वक्त प्रॉब्लम ये अस्तमा वाले बहुत मजलूम है कि ऐसी माहौल चलना है देश में पूरी फैली हुई है बीमारी तो उनका खास ख्याल लगी है और गरम मिजाज की चीज़ें उन्हें खिलाई है जो भी गरम चीज़ें वो खिलाई ठंडी बिल्कुल मत खिलाई करिए आम खिला सकते हैं चीकू खिला सकते हैं और पपीता खिला सकते हैं लेकि ये संतरा, मौसमी और ये लीबू, आमकाचार, खटी चीज़े बिलकुल निकलाई है अस्तमे के लिए बाकाइदा भी इलाज है, माजून आर केर द्वारा होता है माजून आर केर, और घरे लो इलाज ये है कि गरम चीज़े खिलाएं और सपिस्तान, उननाब, अलसी, सो सो गिराम लें और बीच गिराम इसमें पीपले मिलाकर पाउडर बनाएं एक चमच सुबा, एक चमच शाम गरम पानी से किलाएं और अस्तमेवाले को, क्या आम आदमी को भी गरम पानी रोजाना पीना चाहिए जितना भी पी सकते हैं, मैं कमच कम पान्च किलास गरम पानी पीता हूँ और शेहतमन रहता हूँ नेक्स्ट कॉलर है, तरुन गाजबाद से हमारे साथ, स्वागत तरुन आपका नमस्तर जी, जी नमस्तर जी आदा रहूंगे, और आम नहीं हो रहा मेरे को कई चीजों से, दवाईयों से एज बताईए अपनी 33 है अच्छे देखिए, ये मर्ज की दवाद तीन महीने लगातार खानी चाहिए और बहुत आसान इलाज है, लेकिन तेज़ दवाई तो आपने खाके देख ली और खाते भी होंगे ये दवाई रोज आना जरा सा फाइदा करती है स्टॉंग तो है, लेकिन ये आपके मर्ज पर काम करती है आपके, अगर बना सकें तो बना लाए देखिए, आपको लेना है धनिया 300 ग्राम और अलसी 100 ग्राम चोटी हड 100 ग्राम और इसमें गौन मौरिंगा 100 ग्राम और इसमें 50 ग्राम छोटी इलाची 50 ग्राम जो हरी वाली इलाची छोटी इलाची कहलाती है वो डालिए और इसको घर में ही पॉटर बनाना है सब रो मेटरियल लाना है पिसे पे साहर नहीं लाना नहीं तो फायदा नहीं करेगी, मिलावट बहुत होती है, सब रो मैटेरियल लाना, कुछ तो आपके घर में होंगी, कुछ बाजार से ले लें, गौन मौरिंगा आप जरूर लें, और असली लें, और इसका पाउडर बनाके, या तो आप इसके बर पानी से, और आप देखेंगे, कि ये मैटेरियल खतम होने से पहले, आपको फायदा मुम्किन है, नेक्स्ट कॉलर है, इंदर राजिस्थान से हमारे साल, स्वागत है, इंदर जी आपका, जी मेडम जी, हान जी, सवाल कीजिए, जी मेडम जी, मेरे पार बार ले टिंडूर जी, एज बताईए इंदर भाई, उमर है, पत्चीस साल, जी, हाँ, और वचन साटल की लो, साटे जी, ठीक है, इंदर भाई, मैं अक्सर गॉन्द बताता हूं तरह तरह के, एक गॉन्द आता है, जिसे बदाम का गॉन्द कहते है, बदाम का, इसे हमारी जबान में कतीरा कह है, आपकी जबान में, बदाम का गॉन्द कहते है, तो यह ले लिजे, सो, दो सो गराम खरीद लीजे, घर में बचा पड़ा रहेगा, एक गराम, इसका पाउडर बना लीजे, आसानी से बन जाएगा, और एक गराम पानी में मिला दें, और थोड़ी दिर बाद इसको पी ल इंदर महता, जोदफूर से हमारे साथ सफागत है आपका, नमस्कार, आपका से बाद करने की, जी आदा वर्ज में आप से कलाम कर रहा हूं, बताईए, जी, जी, मैं सुन रहा हूं, बताईए, तीक है, उसके 70 एर्ज की है, जी, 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 ठीक है अच्छा देखिए एक आता है जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का और यह खरीद ले और तीन चम्मच रोजाना रात को पानी में मिलाकर एक ग्लास पानी मिलाकर पिला दिया करिए इनकी डाइपटीज भी कंट्रॉल रहेगी और डाइनेस भी बहुत मैं भी बहुत फ सकते हैं छोटे चाय के चम्मच दो या तीन चम्मच पानी में मिलाकर एक ग्लास रोजाना पिलाया करें